क्या हाल चाल है बच्चों, जल्दी से बताओ। Happy Valley Academy पे आप सभी का स्वागत है, जल्दी से बोलिए। कृष्णा, शर्मिला, सुनील, अनु, अनिल, करीना, कृष्णा, सूरज, त्रुणाली, कैसे हो बच्चा? Good afternoon. ठीक है, सब सेट है बिल्कुल मामला। तो फाइनली आज मैंने बोला था 17 अप्रैल से हमारी Vijeta Series शुरू होगी। ये 60 डेज का एक क्रैश कोर्स है जो upsc 2024 के Prelims को टारगेट करके मैंने बनाया था बच्चा। और देखो, मुझे तो नहीं पता था कि 16 अप्रैल को रिजल्ट आ जाएगा और 17 अप्रैल को हमारी ये सीरीज शुरू हो जाएगी। मतलब हम पहले से ही प्लान्ड है, upsc रिजल्ट कब आ रहा है, कब नहीं आ रहा, कैसे आएगा, अपने को तो मेहनत करने से मतलब है ना। तो 17 अप्रैल से शुरू हो गया। मैंने बोला था आपको, कई दिनों से बोल रहा था, एक ज़बरदस्त तरीके से बेहतरीन टीम के साथ आपके सामने बहुत जल्द कुछ बड़ा करने की कोशिश करेंगे। तो पूरी टीम आपके सामने है, Vijeta Series आपके सामने है। तो शुरुआत करेंगे हम आज geography से और रिजल्ट पे भी बात करेंगे, छोटी बात करेंगे, ज़्यादा लंबी बातचीत नहीं करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और एक Happy Valley Academy हमारी ऐप है बच्चा, कमेंट सेक्शन में मैंने पिन किया हुआ है, आपको बहुत सारे अपडेट्स और पेड क्लासेस सारी की सारी वहीं से मिलेगी, आप उसको डाउनलोड करके रख लो। आ, दो चार दिन में आपको वहाँ पे पूरा हमारा जो पेड कोर्स है उसका स्केड्यूल मिल जाएगा, प्लान मिल जाएगा, पूरा टाइम टेबल मिल जाएगा। और टीम से आप परिचित है ही है, Trivedi sir, Chanchal sir, Naveen sir और आनंद पांचाल सर। आज से बच्चा ये शुरू हो गई। सुबह से आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है और हमारा 2025, 26 और 27 को लेके पेड बैच शुरू हो रहा है। पहले 500 बच्चों को 50% डिस्काउंट देंगे। 1 मई से ये शुरू हो जाएगा। और आपके सामने प्राइसेस देख लो बच्चा, जीएस 12 महीने, 24 महीने, 36 महीने, जो भी आपका प्राइस है बहुत कम रखने की कोशिश करिए बच्चा, 13,000 रुपये सिर्फ एक साल के, ताकि आपकी पॉकेट पे ज़्यादा बर्डन ना पड़े। ऑप्शनल की फीस वही 10,000 रखी है। और इधर जिसको ऑप्शनल और जीएस दोनों लेना है, 1 साल, 2 साल, 3 साल का ऑप्शन है। मतलब जो बच्चे कॉलेज में भी है उन वो भी अपनी सुविधा के हिसाब से ले सकते हैं। ये रिजल्ट आ गया, UPSC 2023 का फाइनल रिजल्ट आ गया। रिजल्ट पे मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा, है ना, क्योंकि बहुत सारी बातें करना, मैं फिर वही कहूँ, हिंदी माध्यम के बच्चे कम मेंस लिखते हैं, पीटी कम क्वालिफाई करते हैं, मेंस कम क्वालिफाई करेंगे, इंटरव्यू में कम जाएंगे, सारी चीज़ें, जितना मोटिवेशन है, जितना ज्ञान है, दिव्य दृष्टि है, जितना अंदर का भड़ास है, कल से लेके अब तक बहुत सारे चैनल्स पे निकल चुका होगा। हम बात करेंगे मुद्दे की, हम बात करेंगे सीधे काम पे आएंगे, कैसे अपने को आने वाले 60 दिन को टारगेट करना है और कैसे इस Prelims को फोड़ना है। हमारा मेन मुद्दा वही है, है ना, बाकी सारी चीजें मैं नहीं करने वाला। ठीक है बच्चा, तो आगे बढ़ने से पहले जो एक चीज हमें अच्छे से समझनी होगी कि ये एग्जाम मात्र ये नहीं कि आप कितना पढ़ रहे हो, कहां से पढ़ रहे हो, इंपॉर्टेंट ये है कि जो पढ़ रहे हो उसका एग्जाम में वेटेज क्या है। पिछले एक साल के अंदर ये स्लाइड मैं आपको चार पांच बार दिखा चुका हूं, लेकिन अभी भी मैं कह रहा हूं आपके आगे का रास्ता बच्चा इसी स्लाइड पे बेस्ड आपका जो एनालिसिस होगा उससे पता चलेगा। क्या बोलते हो? ठीक है, तो मेन मुद्दा बच्चा जो है कि अब जो हम 60 दिन पढ़ रहे हैं, क्या हम वो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं जो एग्जाम में आने वाले हैं? देखो वैसे तो कोई नहीं बता सकता कि एग्जैक्ट किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे, लेकिन एक ट्रेंड एनालिसिस होता है बच्चा, हर चीज में एक ट्रेंड एनालिसिस होगा। और UPSC भी अपने उस ट्रेंड को देखो, UPSC खुद बाध्य है 2011 से लेके 2023 तक वो अपने पैटर्न को, या पैटर्न को कहूं क्वेश्चन के वेटेज को बहुत ज्यादा बदल नहीं पाया और बदल भी नहीं पाएगा, क्योंकि जितने सब्जेक्ट है हर सब्जेक्ट से कुछ ना कुछ तो क्वेश्चन पूछेगा ही। तो बस हमें यह पता हो कि अगर आने वाले दिनों में हम फला टॉपिक पढ़ रहे हैं, क्या उस टॉपिक से उतने क्वेश्चन आएंगे या नहीं। आ रही है बात समझ में? जैसे मैं आपको geography की बात करूं, हम बात करें, मैं आपको करूं ओशन डिपॉजिट्स की बात करने लगूं, समुद्री निक्षेप की बात करूं, मरीन डिपॉजिट्स वाले टॉपिक की बात करूं, आप उसको दो दिन तक लेके बैठे हो, एग्जाम में उससे एक भी क्वेश्चन नहीं आना, क्यों पढ़ना है भाई फिर वो अपने को? तो 60 दिन में हमें क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, किस तरीके से आगे बढ़ना है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये Vijeta Series नाम भी इसलिए रखा है कि आपको हेल्प करेगी कि कैसे हम उन सबसे ज्यादा वेटेज वाले टॉपिक्स पे फोकस करके आगे बढ़ सकते हैं। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, हमें समझना होगा 2023 के क्वेश्चन पेपर को। 2023 में UPSC ने एक बड़ा शिफ्ट लिया है और आज की क्लास में मैं 2023 के कुछ क्वेश्चंस को भी आपके लेके के आपके सामने लेके आया हूं, ताकि हमें पता चले कि अब हमें geography पढ़ना है या environment पढ़ना है, साइंस टेक पढ़ना है, Economy, हिस्ट्री, पॉलिटी, जो भी पढ़ना है उसको पढ़ने का एटीट्यूड क्या हो, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चों, ओके।
हाँ आ जाओ बच्चों, तो मैं आपको फिर से, आप देख लेना बच्चा, सारे सब्जेक्ट आपके सामने है। यहां पे मैं फिर से दिखा रहा हूं geography और मैपिंग, environment एंड इकोलॉजी, ये Economy है, उसके बाद ये पॉलिटी है, हिस्ट्री है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और करंट अफेयर्स। इस तरह से ये वेटेज है। तो जो मेरे सब्जेक्ट है अभी Prelims में मैं आपको, अ, geography, mapping, environment and ecology पढ़ाऊंगा। Economy वाले त्रिवेदी सर है, पॉलिटी, हिस्ट्री चंचल सर पढ़ाएंगे, साइंस टेक्नोलॉजी आपको, अ, अनंत पांचाल सर पढ़ाने वाले हैं। तो यहां पे वेटेज देखने की कोशिश करो बच्चा। अगर हम geography प्लस मैपिंग और environment एंड इकोलॉजी की बात करें, साल 2023 दोनों से 38 क्वेश्चन है। अगर हम 2022 की बात करें 31 क्वेश्चन है। फिर अगर हम बात करें 25 क्वेश्चन है, यहां हम बात करें 22 क्वेश्चन है, अगेन 25 क्वेश्चन है, अगेन 23 क्वेश्चन है, फिर हमारे पास 24 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन, 27 क्वेश्चन, 32 क्वेश्चन, ये लो बच्चा 35 क्वेश्चन, 34 क्वेश्चन, 26 क्वेश्चन। इन दोनों सब्जेक्ट की अगर आप देखो पिछले 10-11 सालों में सबसे ज्यादा वेटेज अनडाउटेडली आपके geography, मैपिंग और environment एंड इकोलॉजी का है। लेकिन इसका कुछ सेगमेंट, ये जो 38 क्वेश्चन है, 31 क्वेश्चन है या 25 क्वेश्चन है, मैं कहता हूं 2024 में 25 ही क्वेश्चन आएंगे, बात खत्म। मैं ये नहीं कह रहा मेरे सब्जेक्ट से 50 क्वेश्चन आएंगे, मैं तो और कम लेके आ रहा हूं, 25 क्वेश्चन आएंगे। तो इन 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चंस में हम कंफर्टेबल है और जिन क्वेश्चंस के अंदर हम कंफर्टेबल नहीं है, तो आने वाले दिनों में अपना एक, एक किस तरह की रेंज रखे ताकि हम उन टॉपिक को तैयार कर पाए। यही हमारी आज की क्लास का मेन ऑब्जेक्टिव है। पढ़ाने के लिए तो मैं पढ़ाऊंगा ही, लेकिन क्वेश्चंस के नेचर को समझना जरूरी है। UPSC स्टैटिक के साथ क्या नया चाह रहा है, वो किन टॉपिक्स को फोकस कर रहा है, यह जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। यहीं से रास्ता निकलेगा। और आज के इस एनालिसिस के बाद आपको आज पूरे दिन, चाहे और कुछ काम करो या ना करो, आज के एनालिसिस के बाद, आज की मेरी इस क्लास के बाद geography environment के क्वेश्चंस तो मैं अब समझा दूंगा आपको, economy, polity, history, science tech and current affair के क्वेश्चंस को लेके बैठना है। 2023 का Prelims का पेपर लेके बैठना, 2 से 3 घंटे, 4 घंटे आज के पेपर को देना, उसमें से कुछ चीजें निकालना, वो आपको हेल्प करेगी आने वाले 60 दिनों में बाकी से बेहतर करने में। समझ में आ रही है बात आप लोगों को? जल्दी से बताओ। ठीक है, तो बच्चा आगे चलते हैं। पहले geography पे आ जाता हूं मैं सीधा। Geography पे 2023 का पेपर क्या कह रहा है, ये इंडिया geography दो ही geography से आता है बच्चा, या तो वर्ल्ड geography से आएगा वर्ल्ड Geography से आपके अराउंड 52% क्वेश्चन थे और इंडिया Geography से 48%, यानी कि ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 50-50 रेशो है। आप ये सोचो आपने क्लाइमेटोलॉजी, आपने ओशनोग्राफी, जियोमॉर्फोलॉजी आपने तैयार कर ली और आपके Geography के क्वेश्चन टारगेट हो गए नहीं। यहां देखो, अगर आपने इंडिया Geography तैयार नहीं की तब ये मान के चलना आपका 50% क्वेश्चन ही हुआ है, 50% क्वेश्चन। और अगर आपने इंडिया Geography तैयार कर ली, आपने सोचा इंडिया मैंने पढ़ ली, मेरा पूरा Geography तैयार हो गया, नहीं, इंडिया और वर्ल्ड Geography दोनों को पढ़ना है। इसमें भी मैंने बताया वर्ल्ड मैपिंग के सबसे ज्यादा क्वेश्चन है बच्चा इस बार 31% क्वेश्चन, 8 से 9 क्वेश्चन इस बार वर्ल्ड मैपिंग के थे। World mapping based current affair में चर्चा में थी, कुछ स्टैटिक थी, दोनों तरीके से। उसके बाद क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी, जियोमॉर्फोलॉजी और कॉस्मोलॉजी, ये इस तरह से है। अब आप ये सोचो वापस से इस साल वर्ल्ड Geography से वापस से 10 क्वेश्चन आ जाएंगे, हो सकता है ना आए। इस साल इसमें से केवल 4 ही क्वेश्चन आए, लेकिन हो सकता है आपके इस बार जियोमॉर्फोलॉजी से 5 क्वेश्चन आ जाए। तो एक नजरिया डेवलप करना जरूरी है। हमें समझना होगा कि हमें आने वाले 60 दिन में कैसे बेहतर करना है। तो ओवरऑल जो मेरी स्ट्रेटेजी है, मैं आपको ये कहूंगा, चाहे वो वर्ल्ड मैपिंग हो चाहे इंडिया मैपिंग हो, जो पिछले 10 सालों में हमारे हॉट टॉपिक है उस पे हम ज्यादा फोकस करेंगे, और जो जनरल टाइप के टॉपिक है उनको हम एक एक दो दो बार पढ़ के आगे चल पड़ेंगे। पढ़ना सब कुछ है, छोड़ना कुछ भी नहीं, लेकिन किस पे कितना जोर देना है ये इंपॉर्टेंट है, इस पे हम बात करने वाले हैं। फिर अगर मैं बात करूं इंडिया Geography की बात करें, इंडिया Geography से इस बार कैसे क्वेश्चन आए बच्चा? देखो रिवर्स वाले क्वेश्चन ऑलवेज इंपॉर्टेंट है, तो upsc ने किससे पूछा? रिवर्स पे तो पूछे ही पूछे, इंफ्रास्ट्रक्चर पे क्वेश्चन, नया डोमेन ऐड कर दिया, एग्रीकल्चर पे क्वेश्चन पूछे हैं, मिनरल्स पे क्वेश्चन पूछे हैं और वेजिटेशन पे। तो यूजुअली हम वेजिटेशन को बहुत अच्छा कर लेते हैं, एग्रीकल्चर को अच्छा कर लेते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर हमने कभी इतना ज्यादा फोकस नहीं किया। मिनरल्स पे भी हम ज्यादा से ज्यादा कोल को पढ़ते थे, कोल को पढ़ लिया, आयरन को पढ़ लिया। इस बार नए टाइप के मिनरल्स बेस्ड क्वेश्चन आ गए, वो यूरेनियम पे क्वेश्चन पूछ रहा है, वो कुछ नए टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये चार डोमेन, ये दो डोमेन UPSC ने इनका वेटेज बढ़ाया है, इसका और इसका। तो इंफ्रास्ट्रक्चर और मिनरल्स। इंफ्रास्ट्रक्चर वाली पूरी क्लास मैंने क्यूआर, क्यूआर वाली जो हमारी सीरीज है उसमें इंफ्रा को मैंने कवर कर दिया, मैंने रोड इंफ्रा कवर कर दिया, मैंने शिपिंग वाला कवर कर दिया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रेलवे इंफ्रा पे और क्वेश्चन मैं ले लूंगा। क्यूआर सीरीज इसी चैनल पे आप प्लेलिस्ट में जाओगे, क्यूआर सीरीज में आपको इंफ्रा के लेक्चर मिल जाएंगे, वो देख लेना। हम एग्रीकल्चर पे, वेजिटेशन पे और मिनरल्स पे अलग से फोकस करेंगे। एक बार पेपर पे आते हैं बच्चा, 2023 का पेपर अपन एक बार डिस्कस कर लेते हैं, क्या हमें वहां से रास्ता देखने को मिल रहा है। पेपर पे आते हैं एक बार, क्योंकि आज का ये पूरा सेशन 2023 में Geography और Environment UPSC किस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है उस पे जाएंगे। तैयार हो आप सभी लोग? जल्दी से बताओ, आर यू रेडी? तैयार हो तो एक बार बोलो कि सर जी हम तैयार है।
बच्चा काम करेंगे, है ना, ना खुशी होने, ना बहुत ज्यादा खुश होने के लिए टाइम है, ना दुख मनाने का टाइम है। और आपने कौन सा एग्जाम दे दिया, आप तो इस बार दोगे, तो अगर रिजल्ट कम भी है तो आप क्यों घबरा रहे हो, अपने को तो मेहनत करनी है। और अगर खराब आ भी गया और आपका सिलेक्शन नहीं भी हुआ तो आपके पास एक ही रास्ता है आगे बढ़ने का। तो तैयार हो आप लोग? ठीक है, दैट्स ग्रेट। ये देखो बच्चा, पेपर दिखाता हूं मैं आपको, एक बार मैं आपको पेपर दिखाता हूं। ये लो, आ जाओ। ये है हमारे पास 2024, अ, 23 UPSC Prelims, आपकी स्क्रीन पे देख सकते हो। ये देखो बच्चा, 2023 का पेपर है ये, ठीक है। आज थोड़ा इसी पे डिस्कशन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखो, जो जो क्वेश्चन आए हैं, जो जो क्वेश्चन आए एक बार इसको देखो। पहला क्वेश्चन क्या था? देखो, UPSC के माइंडसेट को समझना जरूरी है, और मैं चाहता हूं कि मेरे साथ साथ आप, आप भी इस चीज को बड़े अच्छे से अपने अंदर उतार ले कि हमें आगे कैसे बढ़ना है। देखो, पहला क्वेश्चन था, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ये बाइलिंगुअल क्लास ही है बच्चा, डोंट वरी, बाइलिंगुअल क्लास है हमारी, तो हिंदी इंग्लिश दोनों में चलेगा। बहुत सारे बच्चों को डाउट होगा कि सर, अ, Vijeta Series में क्या चल रहा है, तो बाइलिंगुअल रहेगा, मतलब तो geography environment बाइलिंगुअल ही रहने वाला है, इसलिए घबराना मत। यहां पे देखो बच्चा, एक बार आके दिख रहा है आपको ये, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है? झेलम, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। झेलम नदी वुलर झील से होकर जाती है। आपने मेरी मैपिंग की क्लास पढ़ी होगी, हाँ ठीक है, ये मैपिंग वाली क्लास से हो रहा है। सेकंड स्टेटमेंट है, कृष्णा नदी कोलेरू झील में जाके गिरती है। ये आप मेरी क्लास से किसी से भी मैपिंग से पढ़ा होगा, हाँ ये समझ में आ रहा है। कहता है गंडक रिवर के मिएंडरिंग से कावर झील निर्मित हुई है। अब ये आ गया क्वेश्चन मार्क, सर जी ये तो हम अपनों ने करा ही नहीं है। अब इसका मतलब ये जो थर्ड वाला स्टेटमेंट है ये कहां से लेके आया? करंट अफेयर। जो कावर लेक थी वो पिछले साल चर्चा में थी, तो UPSC ने तीसरा स्टेटमेंट क्या कर दिया? करंट अफेयर वाला उठा दिया। दो स्टेटमेंट स्टैटिक, तीसरा स्टेटमेंट करंट। अगर आप इन दोनों के भी जवाब जानते हैं तो यहां पे उसने ऑप्शनल, जो इसके ऑप्शन पूछे, पहले पूछता था 1 एंड 2, 1 2 3, है ना, 2 एंड 3, नन ऑफ द अबव। अब उसने ऐसा नहीं किया, अब वो बोल रहा है इनमें से एक सही है या दोनों, दो स्टेटमेंट सही है या तीनों स्टेटमेंट सही है। तो इस बार जो ऑप्शंस पूछने का पैटर्न है, एक तो ऑप्शंस जो पूछ रहा है जिस तरीके से, उसको उसने क्या कर दिया, उसको भी चेंज कर दिया।
तो हमें क्या कर रहा है समझो बच्चा, अगर करंट अफेयर में geography और environment से रिलेटेड कोई लेक, कोई रिवर, कोई पीक, कोई वेटलैंड चर्चा में है तो दिमाग की बत्ती जला लेना कि UPSC वहां से कुछ ना कुछ घुमा फिरा के पूछ सकता है। वो दो स्टैटिक स्टेटमेंट के साथ एक करंट स्टेटमेंट दे देगा, करंट अफेयर बेस्ड, या दो करंट अफेयर बेस्ड स्टेटमेंट के साथ तीसरा स्टेटमेंट स्टैटिक वाला दे देगा। तो ये 60 दिन बड़े महत्वपूर्ण रहेंगे आप सभी के लिए। करंट अफेयर भी पढ़ रहे होंगे आप, कोई मैगजीन पढ़ रहे होंगे, कोई आपने कहीं पे मॉड्यूल ज्वाइन किया होगा, तो आपने को याद रखना है क्या चल रहा है। ये बात आई समझ में? ठीक, आगे चलो। दूसरा क्वेश्चन देखो एक बार। सेकंड वाला क्वेश्चन बच्चा इंफ्रा पे आ गया। इंफ्रा, इंडिया geography पे इंफ्रा। अभी Economy वाले टीचर कह सकते हैं ये हमारी Economy से है, हम geography वाले हम भी कह सकते हैं कि हम geography में भी इसको पढ़ाते हैं। और आप ये ऑलरेडी पूरा, अ, जो शिपिंग इंफ्रा वाला पूरा टॉपिक मैंने करा दिया आपको, रोड इंफ्रा वाला पूरा टॉपिक हमारा करा दिया, आप उसको देख सकते हैं। जैसे इसने पूछा कामरा जार पोर्ट, उसके बाद मुंद्रा पोर्ट और विशाखापत्तनम पोर्ट, इंफ्रा पे क्वेश्चन है। और उसका देखो इधर स्टेटमेंट किस टाइप के है, इधर स्टेटमेंट उनके लोकेशन बेस्ड नहीं है, इधर वाले जो स्टेटमेंट है उनके ऑनरशिप बेस्ड है। इधर geography प्लस Economy, क्या हो गया इसमें, इसमें geography प्लस Economy, सब जो सब्जेक्ट को इंटरलिंक कर दिया। और ये तीनों स्टेटमेंट में से, इन तीनों स्टेटमेंट में से हो सकता है UPSC क्या कर देता है, जैसे ये वाला Economy का स्टेटमेंट है, ये वाला Economy का स्टेटमेंट है, तीसरे वाले स्टेटमेंट को वो geography का कर देता, बोल देता कि ये इंडिया का नेचुरल सबसे डीप पोर्ट है हमारा। तो इस नेचर को समझना है, किस टाइप के क्वेश्चन पे जा रहा है ये समझना है। समझ में आ रही है क्या बात? जल्दी से बताओ बच्चा। तीसरा क्वेश्चन देखो, तीसरा क्वेश्चन आ जाओ। फिर ये आया, ये सागौन हो गया, टीक हो गया, महुआ हो गया, कटहल हो गया। अगेन वेजिटेशन पे बेस्ड क्वेश्चन है, वेजिटेशन बेस्ड क्वेश्चन है, वेजिटेशन वाला क्वेश्चन आया ये हमारा। तो वेजिटेशन, उसके बाद सिंपल ये तो पढ़ना ही है आपको, चाहे वो एनसीईआरटी हो या चाहे मेरे लेक्चर। वैसे ये, ये तीनों वेजिटेशन ऑलरेडी मेरे लेक्चर्स के अंदर इंक्लूड रहेगी, और ऐसा नहीं कि मैंने इस साल इंक्लूड की है, मेरे लास्ट ईयर, उससे पहले साल या उससे पहले साल या उससे पहले साल, पिछले 5 साल का मेरा कोई भी लेक्चर उठा लो, सब में इन वेजिटेशन, कौन सी वेजिटेशन कहाँ मिल रही है, सारे मेरे लेक्चर्स में ऑलरेडी कवर है। ऐसा नहीं कि UPSC ने क्वेश्चन पूछ लिया और उसको मैंने अपने, अ, क्लासेस के अंदर ऐड कर लिया, ऐसा नहीं है बच्चा। नेक्स्ट चलो यहाँ पे आओ, थोड़ा सा स्पीड रखेंगे। ये देखो यहाँ पे एग्रीकल्चर और इरिगेशन पे क्वेश्चन आ गया, एग्रीकल्चर प्लस इरिगेशन कंपैरिजन कर दिया इसने। चीन की तुलना में भारत के पास ज्यादा कृषि योग्य क्षेत्र है, चीन की तुलना में भारत के पास सिंचित क्षेत्र का रेशो ज्यादा है, चीन की तुलना में भारत के कृषि में प्रति हेक्टेयर उत्पादकता अलग है, ज्यादा है। तो अगेन जब हम इंडियन एग्रीकल्चर की बात करते हैं और जब हम बात करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे कौन एग्रीकल्चर में किसका एक्सपोर्ट, मतलब कौन ज्यादा एक्सपोर्ट करता है, कौन कितना इंपोर्ट कर रहा है, उसके पीछे के जो कारण है, थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है बच्चा। ये अगेन geography प्लस Economy की नेचर, दो सब्जेक्ट को आपस में UPSC ने जोड़ दिया, दो सब्जेक्ट को। ये UPSC ने इस बार होशियारी, होशियारी की है बच्चा, ये समझना जो मैं आपको समझा रहा हूं ना, geography प्लस Economy, इधर हो सकता है environment, environment प्लस पॉलिटी जोड़ दे। थोड़ा डायनामिक, डायनामिक रडार अच्छे से घुमाना है इस बार हमें, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 5। ये कहता है निम्नलिखित में से कौन सा समुद्र स्तर में ऊपर नीचे गिरावट का बेहतरीन एग्जाम्पल है और जो आज जिससे एक कच्छ भूमि बनी। मैं कुछ ज्यादा नहीं कहूँगा, इस वाले क्वेश्चन को देखो बच्चा, geography plus environment and ecology. Again ये वाला क्वेश्चन ऑलरेडी मेरे लेक्चर्स में इंक्लूडेड था 2023 के Prelims से पहले मैंने बताया था किस तरीके से समुद्री जल का अतिक्रमण हुआ और हमारे कौन-कौन से क्षेत्र में कौन-कौन से सॉल्ट पैन बने। Geography प्लस Environment. तो क्या समझ में आ रहा है? Geography को सिर्फ Geography समझ के नहीं पढ़ना, Environment को सिर्फ Environment समझ के नहीं पढ़ना, Economy को सिर्फ Economy समझ के नहीं पढ़ना। तो कट ऑफ बहुत बड़ी नहीं आने वाली। आपको क्या लग रहा है कट ऑफ आएगी 100, 105? मुझे नहीं लगता। वही 85-90 के आसपास या 80 से 90 के बीच में कट ऑफ रहेगी जनरल कैटेगरी की। अभी आ जाएगा 2-4 दिन में, तो इसी वजह से कट ऑफ कम भी जाएगी। थोड़ा सा आपको डायनेमिक रहना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आ जाओ। ये हमारा मिनरल पे आ गया। भारत के कुछ कोस्टल एरिया में प्रचुर मात्रा में इल्मेनाइट, रुटाइल मिलता है। ये, ये किसके सोर्स है? एल्यूमिनियम के है, ताम्र के है, लोह के है, टाइटेनियम के। अगेन मिनरल है, मिनरल है plus current affair, mineral plus current affair. उसके बाद संसार का लगभग 3/4 कोबाल्ट जो विद्युत मोटर वाहनों की बैटरी निर्माण के लिए किया जाता है, किस देश के द्वारा उत्पादित किया जाता है? अब आप देख लो, ईवी आ गया बच्चा, वो ईवी व्हीकल्स है ना, प्लस इसमें क्या पूछ लिया इसने, मिनरल्स, अगेन करंट अफेयर।
ये इसलिए पूछा गया क्योंकि ये करंट अफेयर में चर्चा में है। तो आपके जो कंट्रीज के बायलेटरल रिलेशनशिप है, जब कंट्रीज आपस में बातचीत कर रही है या पर्टिकुलर कोई हमारा सेक्टर ग्रो कर रहा है, तो उसका जो कंपोनेंट है उसके कंपोनेंट का सोर्स ईवी कितना तेजी से बढ़ा, तो ईवी के बैकग्राउंड में चला गया वो। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अब ये कहता है कौन सा कॉन्गो बेसिन का पार्ट है, कॉन्गो बेसिन का पार्ट है। ऑलरेडी आपने अफ्रीका की मैपिंग वाली क्लास करी होगी, अफ्रीका मैपिंग। अब ये क्या हो गया, मैपिंग का पार्ट हो गया ये। कॉन्गो आपको पता है, कॉन्गो रिवर उसके आसपास का क्षेत्र, तो आप इसमें से ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं। आप एलिमिनेट कर सकते हैं कि इसमें से कौन सा उसका पार्ट नहीं होगा। नाइजीरिया है या एलिमिनेट कर दो, इनमें से साउथ सुडान नहीं होगा, युगांडा है, नाइजीरिया है या कैमरून होगा। मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन आ गया। क्यों है ये वहां पे बताओ। जब मैंने आपको अफ्रीका का मैपिंग बताया था, मैंने आपको बताया कॉन्गो रिवर बेसिन काफी चर्चा में है इन दिनों। वहां का जो नेचुरल वेजिटेशन है और वहां जिस तरह का इंडस्ट्रियल एक्टिविटी हो रहा है, तो उसके चलते ये पूरा क्षेत्र चर्चा में है। तो मैपिंग किस लिए पूछा ये? क्योंकि करंट अफेयर में ये क्षेत्र चर्चा में था। लेकिन आपको एक चीज समझनी होगी। अब आप एक चीज समझो, सुनो बच्चा, यहां समझने की कोशिश करो। अगर कोई करंट अफेयर पढ़ाने वाली फैकल्टी है और उसको geography और environment का नॉलेज नहीं है, तब वो आपको कनेक्ट नहीं करा पाएगा। वो कॉन्गो का क्वेश्चन आएगा भी ना, तो क्योंकि geography का, environment का, इन क्षेत्र का वेटेज क्या है, हो सकता है आपने पढ़ा हो लेकिन आप उसको पढ़ते पढ़ते ऐसे ही निकल गए हो। वहां पे आपको पिन कराना, कुछ देर के लिए सोचने के लिए मजबूर कराना जरूरी है उस टॉपिक पे कि बच्चों देखो यहां से ये आया तो इस पे इस टाइप का क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, आ जाओ। ये अगेन, ये तो बिल्कुल सिंपल वाला था। इंडिया में ये वाला क्वेश्चन, हमारे हिल्स, माउंटेन, पासेस, वो वाला जो लेक्चर है, अमरकंटक, विंध्य, सह्याद्री श्रेणी के संगम पर है, बिलगिरी, रंगन पहाड़िया सतपुड़ा में है, शेषाचलम है, ये स्टैटिक टाइप का क्वेश्चन था, स्टैटिक टाइप का था। Geography से मेरे लेक्चर देखोगे आप पिछले दो साल तीन साल कोई भी देख लो, सब में ये क्वेश्चन ऑलरेडी था। नेक्स्ट आ जाओ, अब आ जाओ अगेन देखो बच्चा, ये रहा, भारत की कनेक्टिविटी परियोजनाओं के बारे में चर्चा कीजिए। स्वर्णिम चतुर्भुज, त्रिपक्षीय राजमार्ग, उसके बाद बांग्लादेश, चाइना, म्यांमार, भारत आ गया ना, इंफ्रा प्लस इंटरनेशनल लेवल से हमारे जो इंफ्रा के जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, इंफ्रा प्रोजेक्ट चल रहे हैं।
समझने की कोशिश करो बच्चा, UPSC अप्लाइड होता जा रहा है। इन क्वेश्चंस के नंबर ऑफ क्वेश्चंस को जो हम देख रहे हैं, इनको देखने से पता चल रहा है थोड़ा अप्लाइड पूछ रहा है वो। इंफ्रा भी पूछा तो साथ के साथ उसको किससे जोड़ कर दिया, हमारे पड़ोसी देशों के साथ जो हमारे कनेक्टिविटी के प्रोजेक्ट चल रहे हैं उनके बारे में आपको कितना पता है। बुकिश नहीं है ये समझ लेना। अभी तक बुकिश दो ही क्वेश्चन आए हैं। क्वेश्चंस कैसे है, स्टैटिक प्लस अपडेटेड पार्ट। तो हमें दोनों फ्रंट पे geography plus economy, environment plus geography, environment plus economy, ऐसे कर, ऐसे खेल रहा है UPSC. तो उसी हिसाब से हमें आगे 60 दिनों में उसी हिसाब से आगे बढ़ना है, और ये जिम्मेदारी आपके हिस्से की ज्यादा है। मतलब मैं हर दिन अपनी क्लास में आपको ये नहीं बताऊंगा कि इसको वैसे कनेक्ट कर लेना, उसको वैसे कनेक्ट कर लेना, क्योंकि मैं geography environment पढ़ा रहा हूं आपको, मैं Economy नहीं पढ़ा रहा, मैं आपको पॉलिटी नहीं पढ़ा रहा। आप सब टीचर से पढ़ रहे हो, आप पॉलिटी भी पढ़ रहे हो, आप Economy भी पढ़ रहे हो, साइंस टेक भी पढ़ रहे हो, आईआर भी पढ़ रहे हो। अब ये जिम्मेदारी आपके हिस्से है कि जो भी टॉपिक पढ़े उसको एक बार देख लो, कहीं घूम रहा है क्या ये टॉपिक, किसी से कनेक्ट होता है क्या, ये आपके हिस्से, हिस्से की बात है बच्चा। नेक्स्ट चले इसमें, तो उस टाइप का क्वेश्चन हो गया ये। आगे देखो ये वाला इंफ्रा पे क्वेश्चन था, फिर अगेन मिनरल पे आ गया, मिनरल पे आ गया, यूरेनियम पे आ गया, और सेकंड स्टेटमेंट है विद्युत उत्पादन। मैंने आपको पिछले दो महीनों में कितनी बार बोला बच्चा कि water resource plus energy security या एनर्जी क्राइसिस या एनर्जी का टॉपिक जो भी है, UPSC का मोस्ट फेवरेट टॉपिक है। इस वाले स्टेटमेंट में देखो ये किस पे आ गया बच्चा, न्यूक्लियर एनर्जी, और उसके साथ साथ इसने क्या बोल दिया, इसका टेक्नोलॉजी वाला पार्ट हो गया कि जब आप यूरेनियम बेस्ड आप जो पावर जनरेशन करोगे तो उसका टेक्निकल पार्ट, फर्स्ट पार्ट देखो बच्चा क्या है, और सेकंड वाला पार्ट क्या हो गया, साइंस एंड टेक्नोलॉजी। समझ रहे हो यहां पे क्या किया, अरे बहुत चालाकी से कर रहा है बच्चा UPSC. यहां क्या किया, मिनरल या geography plus science and technology, ये लो। तो एक हिस्सा आपका मेरी क्लास में तैयार हो रहा है, तो दूसरा हिस्सा आपका साइंस एंड टेक की क्लास में तैयार हो रहा है। अब ऐसा पॉसिबल नहीं है कि मेरी क्लास से ही सब कुछ होगा। आपको जो अलग-अलग क्लासरूम के अंदर जो नॉलेज गेन कर रहे हो क्लब करना होगा। नेक्स्ट चलो इस पे आ जाओ, फिर आ जाओ, देख लो। फिर ये मार्सुपियल्स के अंदर आ गया, कहता है मार्सुपियल्स जो पाउच होता है, जिनको पाउच है ना, मार्सुपियल जैसे कैंगरू हो गया, वलाबी हो गया, मैंने आपको दिखाया मार्सुपियल्स के बारे में जब ऑस्ट्रेलिया की मैपिंग करी थी, बताई थी। कह रहा है इंडिया में प्राकृतिक रूप से नहीं होते, इंडिया में कहां हो रहे कंगारू, वलाबी। उसके बाद कह रहा है ये शिशुधानी स्तनी केवल परभक्षी रहित पर्वतीय घास स्थलों में ही रहते हैं। क्या ये माउंटेनियस रीजन के ग्रासलैंड में रहते हैं? जाओ जरा फिर ऑस्ट्रेलिया की मैपिंग में कि कहां। और उसके साथ साथ मैंने आपको बताया था कि हमें यह लगता है कि ये सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं, नहीं, ऑस्ट्रेलिया के अलावा और कहां मिल रहे थे? ये अमेरिका के अंदर भी मिल रहे थे ये। तो उस टाइप का क्वेश्चन आ गया। ये बिल्कुल, ये बिल्कुल क्या था बच्चा, कोई पर्टिकुलर स्पीसीज पे क्वेश्चन था, स्पीसीज पे। कारण क्या था आप देख लो, ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो बुश फायर होती है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो फॉरेस्ट फायर है, उसके चलते लगातार ये आपके जो कैंगरूज है, वलाबीज है, इनकी बड़ी पॉपुलेशन का लॉस हुआ है। तो उधर करंट से उठा के इधर लेके आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते आ जाओ। अब ये थोड़ा करंट अफेयर टाइप का क्वेश्चन हो गया। कहता है इन्वेसिव, इंग्लिश में पढ़ देता हूं मैं एक बार रुको। कहता है invasive species specialist group that develops global invasive species database belongs to which of the following organisation. पूरी दुनिया में जो आक्रामक प्रजातियां हैं, जैसे मैंने आपको बताया था लेंटाना कैमरा था, लेंटाना का नाम सुना था, वाटर हयासिंथ सुना था, ब्लैक रैट सुना था, हमने बोला दुनिया भर में तबाही मचा रहे हैं और किस तरीके से इकोसिस्टम को लॉस कर रहे हैं। तो इनका जो डेटाबेस है वो कौन मेंटेन करता है, उसके ऑर्गेनाइजेशन पे क्वेश्चन आ गया बच्चा ये। तो जब हम पढ़ रहे होंगे तब उसमें कौन था कि आईयूसीएन की रिपोर्ट के अनुसार था वो, ठीक है, या यूएनईपी की रिपोर्ट के अनुसार था, समझो वो यूएनईपी की रिपोर्ट थी, वो आईयूसीएन की रिपोर्ट थी, वो क्या था, है ना, डब्ल्यूडब्ल्यूएफ की रिपोर्ट थी, वो किसकी रिपोर्ट में हमें, या वो कौन उस डेटाबेस को मेंटेन कर रहा है। वो lantana camara, water hyacinth, black rat रह गया पीछे, कौन कर रहे हैं उस, उस डेटाबेस को मेंटेन करने का काम किस बॉडी का है। तो हम पढ़ते पढ़ते हम भूल जाते हैं कि वो रिपोर्ट या वो डेटाबेस आईयूसीएन का है, किसका है। हम सीधा क्या रखते हैं, हमारे दिमाग में क्लिक करता है वाटर हयासिंथ, हमारे दिमाग में क्लिक कर रहा है लेंटाना कैमरा, हमारे दिमाग में क्लिक कर रहा है ब्लैक रैट, UPSC कहीं और ही चला गया। तो इसलिए मैंने बोला आज आपका एकमात्र पूरे दिन, चाहे आज कुछ मत करना बच्चा, आज क्वेश्चन के नेचर को समझो, नेचर को समझो, वो कितना फैक्चुअल जा रहा है, वो कितना एनालिटिकल जा रहा है, वो कोरिलेशन की कितनी डिमांड कर रहा है। और शायद आज आपका दिमाग इस बात को ग्रहण करने की सबसे अच्छी पोजीशन में, क्यों? क्योंकि कल रिजल्ट आया है, मार्केट में पैनिक है, रास्ता नहीं दिख रहा।
आ रही है बात समझ में? नेक्स्ट चलो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। उसके बाद क्या कहता है, ये स्पीसीज बेस्ड आ गया, कौन सी स्पीसीज कहां पे मिलती है। लॉयन, लॉयन टेक, जो लॉयन टेल्ड मकाऊ हो गया, और उसके बाद मालाबार सीवेट हो गया, सांभर डियर हो गया। उसके बाद क्या कहते हैं, ये कहता है आमतौर पे रात्रिचर है, सूर्यास्त के बाद सक्रिय हो जाते हैं, तो ये स्पीसीज बेस्ड है। ये मालाबार सीवेट जैसे, अ, कोविड नाइनटीन पेंडेमिक में बहुत ज्यादा चर्चा में रही थी। इनफैक्ट जॉन अब्राहम ने भी एक फोटो डाल दिया था कि भैया ये देखो ये क्या है। लॉयन टेल्ड मकाऊ हम जानते हैं वेस्टर्न घाट में मिल रहा है, तो उस पे बेस्ड जो हम environment एंड इकोलॉजी की क्लास में देखेंगे इसका बिहेवियर कैसा है। और ये मोस्ट ऑफ द क्या रहेगा बच्चा, या तो करंट अफेयर में प्लस या हमने स्टैटिक क्लास में पढ़ लिया हो। थोड़ा सा चैलेंजिंग पार्ट है इस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसने ये वैगल डांस अगेन ये करंट अफेयर में था बच्चा, बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं, मुझे मैसेज कर रहे थे सर कभी वो वैगल डांस टाइप का क्वेश्चन आ गया, वो गिलहरी टाइप का क्वेश्चन आ गया, उनको कहाँ से तैयार करें। मेरा सजेशन है, वो आया था ना गिलहरी के बिहेवियर पे एक क्वेश्चन था स्क्वेरल के, ये वाला क्वेश्चन आ गया वगल डांस। तो इस तरह के क्वेश्चन को लेके परेशान नहीं होना बच्चा, तीन चार क्वेश्चन हमारे ऐसे रहेंगे geography के नहीं environment के, तीन चार बाउंसर टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, उनको लेके परेशान नहीं होना। क्योंकि चलो आज आपने कहीं से ढूंढ भी लिया वैगल डांस के बारे में, गिलहरी के बारे में आपने पढ़ भी लिया, इस पृथ्वी पे है ना कितनी बिलियंस ऑफ स्पीसीज है, कहां कहां से उनकी खबरें ढूंढ के लाओगे। तो दो चार क्वेश्चन बाउंसर जाएंगे, आए जाओ भैया, है ना, आपको प्रणाम, नहीं करना हमें आपको अटेम्प्ट। उसके चक्कर में अगर आपको कोई कॉमन सेंस, कोई लॉजिक दिख रहा है, है ना, तो उसके आप, आप उसके बिहेवियर को आपने कभी लाइफ में ऑब्जर्व किया है, बचपन में अपनी अपब्रिंगिंग्स में जब आप पले बढ़े, वहां आपने उससे जुड़ी हुई कोई जानकारी मिल गई, उसके बेस पे करना है तो कर देना, बाकी छोड़ देना। ठीक है, बात आई समझ में? हाँ, स्किप करना भी बच्चा याद रखना, तीन क्वेश्चन जो आपको नहीं आते थे उनको स्किप करना, थ्री क्वेश्चन को स्किप करना किसके इक्विवेलेंट है, वन क्वेश्चन करेक्ट। क्योंकि अगर आपने तीन क्वेश्चन गलत अटेम्प्ट कर दिए तो आपका एक सही क्वेश्चन चला जाएगा। तो अगर आपने तीन ऐसे क्वेश्चन जिनको आप नहीं जानते थे उनको अगर आपने स्किप कर दिया, कोई भी वाइल्ड गेस नहीं कर पा रहे थे, तो समझो आपने अपना एक क्वेश्चन बचा लिया। तो तीन ना आने वाले क्वेश्चन जिनका आपको कोई आइडिया नहीं, तो छोड़ देना बच्चा, वरना एक सही को खा जाएगा वो। एटीट्यूड डेवलप करो स्किप करने का।
चले अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे, ये वाला क्वेश्चन क्या है, कहता है कुछ मशरूम्स के अंदर औषधीय गुण होते हैं। क्या मशरूम के अंदर औषधीय गुण है? सिंपल सा लॉजिक लगा लो, क्या नहीं हो तो ऐसा ऐसे फालतू में ही खा रहे हैं क्या मशरूम को? कुछ तो कॉमन सेंस यूज करो, तो कुछ क्वेश्चन तो कॉमन सेंस से आ जाएगी। अगर UPSC कहता है गाजर के अंदर आ, कुछ औषधीय गुण होते हैं तो वही होते हैं, कैरेट के अंदर है, रेडिश के अंदर है तो है। अगर वो कहे सेब के अंदर कुछ औषधीय गुण होते हैं तो नहीं है। अब ये भी आपको लिख के दूं क्या कि हाँ सेब के अंदर औषधीय गुण है? कुछ तो कॉमन सेंस लगाओ। ये तो खुद खुद ही कह रहा है, सब नहीं बोल रहा, कुछ बोल रहा है। कुछ में साइकोएक्टिव गुण होते हैं, मन प्रभावी गुण होते हैं, कुछ छत्रकों में कीटनाशी गुण होते हैं, बायोल्यूमिसेंट के गुण होते हैं। अब मशरूम्स के ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया, उससे लास्ट ईयर भी मशरूम पे क्वेश्चन पूछा था। जितना हो जाए ठीक है, नहीं हो जाए तो छोड़ दो भाई। आपको पता है पहले वाला सही जा रहा है, दूसरे वाला भी ठीक रहा है, कुछ में ये वाला गुण होता है, चौथे में लेके थोड़ा सा डाउट रहोगे। अब फिफ्टी फिफ्टी में हो, या तो तीन को ले लो या चार को ले लो, जो आपको सही लगे लगा के निकलो। एक आध कुछ क्वेश्चंस पे तो थोड़ा रिस्क लेना पड़ेगा, जिनमें फिफ्टी फिफ्टी में आगे उधर रिस्क लेना। नेक्स्ट चलते आ गया देखो बच्चा गिलहरियों के बारे में आ गया, स्क्वेरल्स के बारे में। बिल बनाकर अपने घोंसले का निर्माण करती है, वो नट और बीजों को भूमि के अंदर जमा कर लेती है, वो सर्वभक्षी होती है। बहुत सारे लोगों को लगता है गिलहरी बेचारी, पता नहीं हमें तो, हमने तो कभी उसको नॉन वेजिटेरियन होते हुए नहीं देखा, तो क्या पता कुछ बच्चे यहाँ फंस जाए। अभी आता है तो ठीक है, नहीं आता तो छोड़ दो भाई। अड़तीस क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन geography environment के छोड़ भी दोगे तब भी कुछ नहीं बिगड़ना। पांच सात क्वेश्चन छोड़ो, टेंशन नहीं ले। कट ऑफ ही नब्बे आ रही है बच्चा, पैंतालीस क्वेश्चन की कट ऑफ आ रही है। चालीस से पैंतालीस के बीच में क्वेश्चन ठीक होने जरूरी है, उतना ही करना है। लेकिन एक टेम्परामेंट, कुछ क्वेश्चन को छोड़ के ही हम आगे बढ़ पाएंगे और कुछ क्वेश्चन को डेफिनेटली हमें अटेम्प्ट करना ही होगा। नेक्स्ट चलो आ जाओ। अभी इंग्लिश वाले में इसलिए नहीं पढ़ रहा बच्चा, दो बार पढ़ना पड़ जाएगा। मेरी क्लासेस बाइलिंगुअल ही रहेगी। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे घबराना मत कि सर आप इंग्लिश तो ले ही नहीं रहे हो। अभी एक बार इंग्लिश में पढ़ूंगा, एक बार हिंदी में पढ़ूंगा, रिपीटेशन ऑफ वर्क है वो नहीं करना मुझे, है ना। कल से जब हम क्लास लेंगे बाइलिंगुअल ही क्लास होगी, घबराना मत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आ जाओ ये वाला क्वेश्चन देखो। अब निम्नलिखित में से कौन किसी वृक्ष या लकड़ी के लट्ठे में बने छिद्र में कीटों को खुरचने के लिए लकड़ी का औजार बनाता है? आपने देखा होगा कि ऐसे लकड़ियां लट्ठों के अंदर, जमीन के अंदर डालते हैं, बाहर खींचते हैं और कीटों को खा जाते हैं। कौन करता है ये काम? फिशिंग कैट है, ओरेंगुटान है, उदबुलाऊ है, स्लॉथ बियर है, सबको पता है।
तो ये तो आपने कभी डिस्कवरी देखा होगा, नेशनल geography देखा होगा, स्कूल के अंदर भी पढ़ा होगा, तो बहुत सारी चीजें तो पुरानी भी काम आ रही है। ठीक, आ जाओ फिर environment का क्वेश्चन देखो। ये अगेन स्पीसीज पे काफी क्वेश्चन आए हैं बच्चा। स्पीसीज पे इस बार UPSC ने स्पीसीज पे चार के आसपास क्वेश्चन पूछे अराउंड। गिलहरी पे क्वेश्चन पूछा, मधुमक्खी पे उसने क्वेश्चन पूछा, उसके बाद इसने ये वाला क्वेश्चन पूछा, वो मालाबार सीवेट है और लॉयन टेल्ड मकाऊ है। स्पीसीज बेस्ड चार से पांच क्वेश्चन थे इस बार हमारे। तो यानी कि स्पीसीज इंपॉर्टेंट है इस बार हमारे लिए, ये हम हमें पढ़ना होगा। हो सकता है ना आए, लेकिन UPSC ने बता दिया species are important, species are important, तो हम करेंगे। तो जो मेरी क्यूआर सीरीज है, जो आज इवनिंग में मेरी क्लास होगी साढ़े चार बजे, जो हमारी Happy Valley Academy Rise जो सेकंड वाला चैनल है, इस वाले चैनल पे Vijeta Series चलेगी। साढ़े चार बजे से साढ़े पांच बजे के बीच में क्यूआर सीरीज की क्लास चलेगी। तो आज की क्यूआर सीरीज के अंदर मैंने नेक्स्ट थ्री डेज तीन लेक्चर शेड्यूल किए हैं। पिछले अठारह महीनों में करंट अफेयर में जितनी जितनी भी फ्लोरा और जितनी भी फोना स्पीसीज चर्चा में रही है, तकरीबन साठ सत्तर स्पीसीज है जो चर्चा में रही है, वो मैंने सारी तैयार की है। तो इवनिंग साढ़े चार बजे वाले सेशन में आप मिलेंगे। दो चैनल हो गए ना, आपको पता है, एक है Happy Valley Academy Warriors जिसपे आप अभी देख रहे हो, ये पहले naveentanwaracademychannel था। सेकंड चैनल है Happy Valley Academy Rise जो चंचल सर का चैनल था। तो उधर हमारी क्यूआर सीरीज कंटिन्यू हो जाएगी आज से ही। और मैंने जो बोला था कि एक दिन में दो दो क्लास, वो मेरी दो दो क्लास होगी, हर टीचर्स अपनी दो दो क्लास लेंगे। चले तो ये क्वेश्चन देखो दो हज़ार तेईस वाला, एरासोल हो गया, फॉर्म एजेंट हो गया, फायर रिटार्डेंट हो गए, स्नेहक हो गए, लुब्रिकेंट। कहता है इनमें से किसको बनाने में हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। अब हाइड्रोफ्लोरोकार्बन ये तो आपको ओजोन लेयर वाले टॉपिक से रिलेटेड है। तो जब आपने ओजोन वाला टॉपिक, इस बार UPSC ने सीधा आपसे ओजोन लेयर वाला टॉपिक नहीं पूछा, वो आपसे नहीं पूछ रहा ओजोन लेयर डिप्लीशन, उसने सीधा एग्जांपल्स उठा दिए। तो ओजोन लेयर डिप्लीशन में जो एग्जांपल्स हमने दिए थे कि ओजोन लेयर का डिप्लीशन किन किन से होता है, किन किन प्रोडक्ट से होता है, तो इस, इस बार उसने वो ऑप्शन में डाल दिए, शिफ्ट कर दिया, वो अप्लाइड पे आ गया, अप्लाइड पे आ गया। एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट हो गए, एग्जाम्पल्स। तो जैसे हम पढ़ेंगे एसिड रेन क्यों होती है, एसिड रेन के कॉजेज क्या है, तो कॉज इंपॉर्टेंट हो गए। Ozone layer depletion cause important हो गए। Global warming, green house gas, उसके पीछे के कॉज, उसके पीछे के एजेंट, वो इंपॉर्टेंट हो गए, कंसेप्ट पीछे चले गए। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है हमारे पास खजाने में, नेक्स्ट क्वेश्चन।
ये आ जाओ बच्चा, अब ये देखो, अब कहता है ऐसी संभावना है कि कार्बन बाजार जलवायु परिवर्तन से निपटने का सबसे व्यापक साधन हो जाए। अब हमने देखो, याद करो बच्चा, जो कार्बन ट्रेडिंग वाला मुद्दा है क्लाइमेट चेंज से फाइट करने के लिए, अगेन एप्लीकेशन, अभी क्लाइमेट चेंज नहीं पूछ रहा, वो बोल रहा है ये पूछते पूछते मैं थक चुका हूं। अब इस क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के जो हमारे मेथड्स है, मेथड्स पे कि जब हम बात कर रहे हैं किसकी, कार्बन मार्केट की, तो कार्बन मार्केट क्या है, कितना इंपॉर्टेंट है, कितना प्रभावशाली है। एप्लीकेशन अगेन अप्लाइड, अपने दिमाग में सेट कर लेना बच्चा, static is important but now applied part is also very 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 important. तो आने वाले 60 दिनों में ये एटीट्यूड हमें हेल्प करेगा, जो अभी डिस्कशन हो रहा है ये सब। फिर कार्बन बाजार संसाधनों को प्राइवेट सेक्टर से राज्यों को हस्तांतरित कर देते हैं। कहता है ये, ये प्राइवेट सेक्टर से स्टेट के पास चला जाता है कार्बन मार्केट का मैकेनिज्म। तो अगर हमें कार्बन मार्केट का मैकेनिज्म पता है, अभी हम सिर्फ इतना जानते हैं कार्बन ट्रेडिंग को लेके, अच्छा एक देश ने ज्यादा उत्पादित कर रहा है, दूसरा देश कम कर रहा है, वो यहाँ के आके इनकी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर लेता है, उसको क्रेडिट मिल जाते हैं, इनको पैसा मिल जाता है, उसको अपनी रिपोर्ट मेंटेन करने में हेल्प हो जाती है। तो ये मैकेनिज्म एग्जैक्टली काम कैसे कर रहा है? तो क्लाइमेट चेंज को फाइट करने के बाकी और जितने हमारे पास मैकेनिज्म होंगे, हमारे अंदर वेस्ट को, हम जो वेस्ट को हैंडल करने के जो हमारे मैकेनिज्म है, हमारे ओजोन लेयर डिप्लीशन को हैंडल करने का जो हमारा मैकेनिज्म है, वो, वो मैकेनिज्म कैसे काम कर रहा है, ये ध्यान रखना 2024 के लिए। नेक्स्ट चले, ओके बढ़िया, आ जाओ नेक्स्ट। यहां क्या क्वेश्चन है हमारे पास? कोई क्वेश्चन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहां पे है हमारा? 56 पे आ जाओ, ये लो आ जाओ बच्चा। देखो कॉस्मोलॉजी, सेफिड, पल्सर्स और आपकी नेबुलाज और पल्सर्स।
तो लास्ट ईयर मैंने चार लेक्चर लिए थे कॉस्मोलॉजी। तो ये क्योंकि बच्चा स्पेस टेक्नोलॉजी है ना, स्पेस एक्सप्लोरेशन बहुत बढ़ रहा है हमारा, इतने सारे सैटेलाइट भेज रहे हैं, इतने सारे टेलीस्कोप भेज रहे हैं स्पेस को जानने के लिए, तो स्पेस की बेसिक टर्मिनोलॉजी पूछ ली इसने। तो यहां बेसिक पूछी, लेकिन हो सकता है 2024 में जो हमारे मिशंस है या जो स्पेस टेक्नोलॉजी काम कैसे करती है, देखो इस बार पूछा है स्पेस टेक्नोलॉजी, स्पेस से रिलेटेड बेसिक, नेक्स्ट ईयर हो सकता है स्पेस टेक्नोलॉजी का बेसिक्स पूछ ले, इसका बेसिक पूछ ले, कैसे काम करता है, है ना वो, लेकिन थोड़ा सा टफ, थोड़ा सा एडवांस लेवल हो जाएगा, लेकिन हमें थोड़ा उधर भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट चले, ये आ जाओ बच्चा, अगेन मरकरी पोल्यूशन, स्वर्ण खनन, कोयला आधारित, अगेन पोल्यूशन वाला टॉपिक स्टैटिक ही है। आप मेरे environment के लेक्चर पढ़ोगे वहां आपको मिलेगा पोल्यूशन को कैसे हैंडल करना है, उसमें आपको मिल जाएगा कि गोल्ड माइनिंग से थर्मल पावर जो आपके प्लांट है उस पे। अब इसमें जो ये थर्ड वाला स्टेटमेंट था कि ये कहता है कि मरकरी अगर हमने कंज्यूम कर ली तो क्या उसकी कोई सेफ लिमिट है, कोई सेफ लिमिट है? तो देखो अगर आप एक चीज बताओ, चलो ये मेरी क्लास में किसी और टीचर की क्लास में जब तक हमने पढ़ाया होगा ये वाला स्टेटमेंट नहीं होगा, चलो हमारी क्लास में, लेकिन आपने उसी सेम क्लास में ये तो पढ़ा होगा कि जो मरकरी पॉल्यूशन है सबसे ज्यादा डेंजरस है, सबसे ज्यादा डेंजरस है, और उसका नेचर किस तरीके से हमारी बॉडी के अंदर जाके वो डिपॉजिट हो जाता है, वो निकलने का कोई रास्ता नहीं है, एक बार आपकी बॉडी में चला गया तो डिपॉजिट हो गया। तो वहां से आप ये जरूर लगा सकते हो कि यार हाँ हमने कभी ऐसा सिंपल लॉजिक से ये बहुत डेंजरस है और कभी भी हमने ऐसा तो नहीं पढ़ा कि हाँ इतनी मरकरी अगर हमारे अंदर चला भी जाए तो वो हमारी बॉडी उसको हैंडल कर सकती है। तो ये वाला स्टेटमेंट क्या था, थोड़ा लॉजिकली जस्टिफाइड करना था आपको, इतना रिस्क लेना पड़ेगा। ये दोनों बड़े सिंपल थे, हाँ ये भी है ये भी है, इसको लेके आपके मन में डाउट होगा अरे यार तो ये तो कहीं था ही नहीं सर। तो UPSC चाहता है ऐसे कुछ क्वेश्चंस में आप आओ आगे, और आपका अगर अंदर का नॉलेज, आपका इंसाइट, आपका विजडम 80% कहता है कि हाँ यार ये मेरे को सही लग रहा है, तो जाइए उसके साथ। कुछ क्वेश्चंस में तो रिस्क पे जाना पड़ेगा। बात आई समझ?
ठीक है, नेक्स्ट 23 देख लो, ग्रीन हाइड्रोजन कितना कराया है। ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है, कितने तरह का हाइड्रोजन होता है, ये ग्रीन हाइड्रोजन का एप्लीकेशन कहां कहां हम इसको अप्लाइड पार्ट यूज कर सकते हैं, इससे जुड़े हुए चैलेंजेस क्या है। तो ऑब्वियसली मेरे लेक्चर्स में मैंने कवर कराया, वापस से कवर करा देंगे। ये पूरा ग्रीन हाइड्रोजन बेस्ड आ गया, करंट में चर्चा में था। उसके बाद ये देख लो बच्चा, निम्नलिखित देशों पे विचार करो, किसका यूक्रेन के साथ बॉर्डर लगता है। मैंने कितनी बार चीख चीख के बोला था यूक्रेन और उसके आसपास के बॉर्डर कंट्री देख लेना। आया सेम क्वेश्चन, क्या दिक्कत है? ये एस्टोनिया, लाटविया, लिथुआनिया, ये तो बाल्टिक कंट्रीज है, ये यहाँ क्या कर रही है? चलो बात आ रही है समझ में। ये अगेन मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन हो गया हमारा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये geography का क्वेश्चन है, ये ये बड़ा डिफरेंट क्वेश्चन था बच्चा। जो हमारा सोलर इंसोलेशन है, सूर्य ताप की मात्रा इक्वेटर से लेके पोलर रीजन तक, मैंने तो इसका प्रॉपर एक चार्ट भी कराया था। भूमध्य रेखा पर प्राप्त होने वाले सूर्य ताप की कुल मात्रा, जितना इंसोलेशन मिलता है वो सोलर जो पोलर रीजन में होता है उससे टेन गुना ज्यादा होता है, देखा था हमने ये। इंफ्रारेड सूर्य ताप के केवल दो भाग है, अवरक्त तरंगे निचले वायुमंडल में संकेंद्रित जलवाष्प द्वारा वृहद रूप से अवशोषित होती है। अवरक्त तरंगे सौर विकिरण की विद्युत चुंबकीय तरंगों के दृश्यमान स्पेक्ट्रम के भाग है। अब यहां देखो इसने क्या करा, geography प्लस फिजिक्स ऐड कर दिया, लो बेसिक फिजिक्स। तो ये बात तो पक्की है, सब्जेक्ट्स का कोलैबोरेशन UPSC ने 2023 में ये बड़ा अच्छे से यूज किया है। जो सब्जेक्ट जिसके साथ जाके लिंक हो सकता है, ऐसा नहीं कि जबरदस्ती geography में पॉलिटी घुसा देगा, कैसे घुमा, घुसा देगा, ऐसा नहीं geography और हिस्ट्री का टाई अप बिठाने पे लग जाएगा। तो जहां पॉसिबल है सब्जेक्ट के नेचर के अकॉर्डिंग, तो geography एक ऐसा सब्जेक्ट है Economy से इजीली कनेक्ट हो सकता है, साइंस टेक्नोलॉजी से कनेक्ट हो सकता है, बेसिक साइंस से हो सकता है। तो geography environment में वो काम उसने बेहतरीन तरीके से किया, क्योंकि इस सब्जेक्ट को अब टफ बनाने का UPSC के पास इसके अलावा कोई और रास्ता है ही नहीं। एनसीईआरटीज पढ़ते पढ़ते, वो किताब पढ़ते पढ़ते पिछले 20 सालों से सारी दुनिया वही किताब पढ़ रही है। तो UPSC के सामने भी चैलेंज है इस एग्जाम को और थोड़ा सा डायनामिक, बच्चों के टेम्परामेंट को कैसे तोड़ा जाए। और UPSC अगर 4 से 5 क्वेश्चन में आपके कॉन्फिडेंस को तोड़ने में सक्सेस हो गया तो उसको तो जीत मिल गई। 10 क्वेश्चन में आपका कॉन्फिडेंस लेवल नीचे आ गया, वो उसको सारे क्वेश्चन उसको टफ बनाने की जरूरत नहीं, वो 8-10 क्वेश्चन में खेलेगा आपके साथ, वो बोलेगा यार किस टाइप का क्वेश्चन है, आप वहीं कोलैप्स, दिमाग ने काम करना बंद कर दिया, अरे भैया ये geography में क्या घुसा दिया इसने।
ठीक, नेक्स्ट चलते हैं। फिर आ जाओ, देखो उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की मृदा पोषक तत्वों से भरपूर होती है। मैंने बताया हुआ है भरपूर होती है या नहीं, हमने कई बार डिस्कशन किया कि अगर हमने इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट या ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को कट डाउन कर दिया तो वापस से उनको उगाना कितना टफ टास्क होगा। क्यों हम इतना ज्यादा चैलेंज लेते हैं कि ये अर्थ के लंग्स को डिस्ट्रॉय मत करो, ये तो वापस से हो जाएंगे दस पंद्रह बीस सालों में, चैलेंज है, नहीं होंगे। तो ये उसी पे बेस्ड क्वेश्चन था। अगेन geography प्लस environment, ये तो खैर दोनों एक ही सब्जेक्ट है, दोनों एक ही सब्जेक्ट है, इसमें ज्यादा ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है। नेक्स्ट आया, ग्रीष्म ऋतु में महाद्वीप और महासागरों के बीच में तापमान का जो अंतर है शीत ऋतु की अपेक्षा ज्यादा होता है। वही जो स्पेसिफिक हीट वाला जो हमारा कंसेप्ट है और किस तरह से लैंड और ओशन का गर्म होना और ठंडा होना और उस पर सीजन का जो इंपैक्ट है, वो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। जल की विशिष्ट उष्मा स्थल की विशिष्ट उष्मा से ज्यादा होती है कम होती है, क्वेश्चन अगेन थोड़ा डायरेक्ट क्वेश्चन थे, स्टैटिक टाइप थे, हमने क्लास में ही डिस्कस किए हुए हैं ये। तो कुछ क्वेश्चन डेफिनेटली हमारे लिए कंफर्टेबल है। फिर ये वाला क्वेश्चन देखो, फिर ये अर्थक्वेक के ऊपर आ गया, again seismograph, P waves, S wave, L waves, कैसे उनका नेचर है। ये, ये नया टाइप का क्वेश्चन आया अर्थक्वेक पे, है ना, यानी कि UPSC ने आपको इंसाइट दिया है कि वो जियोमॉर्फोलॉजी पे शिफ्ट कर सकता है इस बार। जियोमॉर्फोलॉजी के दो चार क्वेश्चन पूछ के उसने थोड़ा सा हिंट देना शुरू किया है कि हो सकता है चौबीस में मैं आपसे तीन चार क्वेश्चन जियोमॉर्फोलॉजी से पूछ लूं, तैयार रहना उसके लिए। आ जाओ। उसके बाद कोयला आधारित तापीय शक्ति केंद्रों के संग, वही अगेन एनर्जी पे आ गया बच्चा, थर्मल पावर प्लेस्ड, बेस्ड जो प्लांट्स है उनसे रिलेटेड है। उसके बाद ये आ गया करंट में ही चर्चा में था, वॉलबैचिया मेथड किसके लिए, मच्छर और जो भी है आपको पता ही है, ये अगेन करंट में था, वॉलबैशिया हो गया। उसके बाद करंट वाला क्वेश्चन था, ये आ जाए। अब ये कहता है एटमॉस्फेयर के अंदर से अगर हमें कार्बन को कैप्चर करना है, कार्बन कैप्चर एंड स्टोरेज, याद है क्या, CCS, carbon capture and storage, ये वाला कंसेप्ट है। कैसे हम एटमॉस्फेयर से कार्बन को या हमारे environment से कार्बन को कैप्चर कर सकते हैं, उस पे उसका एप्लीकेशन पूछ रहा है। बड़े पैमाने पर पिसी हुई बेसाल्ट शैल को खेतों में बिछाना, चूना मिलाकर महासागरीय की क्षारीयता को बढ़ाना, विभिन्न उद्योग द्वारा निर्मित, निर्मुक्त कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर करके कार्बोनेटेड जल के रूप में भूमिगत खदानों में पंप कर देना। तो ये सारी टेक्नोलॉजी हमने कार्बन कैप्चर एंड स्टोरेज के हमारे पास जो मेथड है, सात से आठ मेथड मैंने हमने बात की है कार्बन कैप्चर के पीछे का पूरा इंजीनियरिंग। देखो ये अगेन अप्लाइड आया है। UPSC कह रहा है मेरे को नहीं पूछना अभी global warming, green house gas, कौन सी गैस का कितना पोटेंशियल, कह रहा मैं पूछते पूछते परेशान हो गया, मुझे अभी सॉल्यूशन पे बात करनी है। क्लाइमेट के जितने भी क्वेश्चन है बच्चा, UPSC ने या तो सॉल्यूशन की बात की है या उसके कॉज और उस कॉज से जुड़े हुए एग्जाम्पल्स। तो आपको स्टैटिक पे भी तैयार रखना है और एग्जाम्पल्स, टेक्निक्स और मेथड्स, ये इंपॉर्टेंट है। आ रही है क्या बात समझ में? बोलो। नेक्स्ट आ जाओ, 74 तक आ गए ना हम, अब आएंगे 78, 79। ये लो, कौन सा देश दशकों से है ना गृह क्लेश और फूड क्राइसिस से त्रस्त रहा है, बहुत ज्यादा गंभीर दुर्भिक्ष के कारण समाचारों में था। Again current affair, location based question. अब इसको चाहे आईआर में शामिल कर लो, चाहे मैपिंग में शामिल कर लो, बात एक ही है। फिर आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये बायोडाइवर्सिटी वाला जो हमारा एक्ट था, यूएनसीबीडी बेस्ड क्वेश्चन है ये, यूएनसीबीडी बेस्ड, उस पर फिर इंडिया ने क्या किया उस पर था पूरा। नगोया प्रोटोकॉल का उद्देश्य स्टैटिक पार्ट है ये, जैव विविधता प्रबंधन समिति अपने क्षेत्राधिकार के अंतर्गत संसाधनों को पहुंच के लिए शुल्क लगाने की शक्ति सहित पहुंच और लाभ सहभागिता निर्धारण के लिए महत्वपूर्ण है। तो जब ये पूरा इसका आप ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर पढ़ोगे, इंडिया में कैसे काम करता है बायोडाइवर्सिटी वाला, तो वहां से आपको इसका इंसाइट मिलेगा। कुछ क्वेश्चन में देखो UPSC भी खुद चाह रहा है कि आप रिस्क लो, कुछ क्वेश्चन में रिस्क लेना पड़ेगा। जैसे ये वाला आपको आता है, सेकंड वाले में आप 50-50 हो इस वाले स्टेटमेंट में कि ये हो भी सकता है नहीं, तो इसको कैलकुलेटेड होके थोड़ा सोच समझ के कि कैसे कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या कैसे कोई स्ट्रक्चर या गवर्नेंस का जब आप टॉपिक पढ़ते हो कि कैसे वो बॉडीज काम करती है, क्या उनके डोमेन में इस तरह के राइट्स आ भी सकते हैं या नहीं, थोड़ा सा पॉलिटी से आप सोचने की कोशिश करना। तो ये उस टाइप का क्वेश्चन है।
समझ आ रहा है या नहीं आ रहा, बोलो। ठीक है, हाँ एक घंटा होने वाला है, सेशन को लाइक भी कर दो। मैं नहीं बोलूँगा तो क्या आप लाइक और शेयर नहीं करोगे? करो बच्चा, एक बार लाइक और शेयर करो, फिर मैं आऊँगा। एक और समस्या है, बड़ी समस्या, उस पर भी बात करेंगे। एक और बड़ी समस्या है, ऑल दो वैसे उस समस्या का 50% सॉल्यूशन मैं कर चुका हूँ, है ना। जो पैनिक कल पिछले 24 घंटे में आप लोगों के सामने दिखाया गया होगा, सी सेट, जिसके बारे में बहुत ज्यादा चर्चा की गई होगी, बहुत ज्यादा तड़पाया गया होगा, उसके सॉल्यूशन पे तो मैं 2 महीने पहले से ही काम करना शुरू कर रहा हूं बच्चा। 16-17 फेब से ही काम करना शुरू कर दिया था। कॉम्प्रिहेंशन वो वाला 15 सेशन तो हो चुके हैं बच्चा, और करा दूँगा मैं अभी, घबराना मत। सेकंड वाला पार्ट रीजनिंग और कुछ मैथ्स, उसका सॉल्यूशन भी आपकी Vijeta Series में मैंने किया है। तो हम एक्शन पे काम कर रहे हैं, बोल बचन नहीं करना भाई। और ये Happy Valley Academy बोल बचन के लिए बनाई भी नहीं है। इधर की जो पूरी टीम है, आप सारे एडुकेटर्स को देख लेना, सबको सिर्फ अपने सब्जेक्ट से और सब्जेक्ट पे ढंग से काम करने के लिए ही हम सबने एक साथ उनको जोड़ा है, सब एक साथ आए हैं ताकि हम वास्तव में कुछ हैप्पी हैप्पी कर पाए। कोशिश करेंगे, आपका साथ होगा तो चेंज भी हो जाएगा। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट, नेक्स्ट पे चलते हैं बच्चा, आओ, कम ऑन कम ऑन, ये लीजिए, आगे के क्वेश्चन पे आते हैं। ये लो, अगेन मैपिंग बेस्ड आ गया, नगरना कारोबाक है ना, कारबाक हो गया, ये कहाँ है, उसके बाद उत्तरी की वो इटूरी किधर है, अगेन मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन है। मैपिंग आईआर में आपने कहीं भी ये आईआर में बच्चा किसी भी क्षेत्र के अंदर आप सूखा, बाढ़, जैसे हम बार बार हम लेक विक्टोरिया क्षेत्र की बात कर रहे हैं, उधर सूखा एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हो रही है, तो लेक विक्टोरिया पे क्वेश्चन नहीं आएगा, उसके आजू बाजू के कंट्रीज पे आ जाएगा कहीं। तो इस तरह की खबरें अगर आपको दिख रही है तो साथ के साथ उसको मैप में देखो, आपका जो एटलस है ना उस पर एक बार हाईलाइट कर लो या कोई नोट्स बना लो, यार ये मैप, मैपिंग पे ये बार बार ये चीजें आ रही है, ये अब आपको वैसा नहीं आने वाला कि कर्क रेखा किस देश से गुजरती है, वो तो आपके दिमाग में एक स्ट्रक्चर, एक फ्रेम बनाने के लिए बच्चा, समझाने के लिए आपके दिमाग में अगर मैं अफ्रीका का पूरा मैप क्रिएट नहीं करूँगा, कंट्रीज में आपको नहीं दिखाऊँगा, तो अचानक से मैं आपको बोलूं साउथ सुडान चले जाओ, आपको पता ही नहीं साउथ सुडान कहाँ है। पहले तो आप यही सोचते रहोगे साउथ सुडान किधर मिलेगा भाई, एशिया में है, अफ्रीका में है या साउथ अमेरिका में है।
तो हम जो काम कर रहे हैं आपको एक बड़ा आउटलाइन दे रहे हैं, चीजें आपको बिल्कुल आसपास तक लेके जाने की कोशिश करें। करंट में आपको जो भी दिखा जाके देख लो, अरे साउथ सूडान नवीन सर ने बताया था, कॉन्गो बेसिन, यार प्रॉपर हमने कॉन्गो बेसिन की कंट्रीज को पढ़ा है, तो चले जाए एकदम से एटलस उठाया जाके देखा। उसमें आने वाले साठ दिनों में जो आप करंट अफेयर पढ़ोगे साल भर का, डेढ़ साल का, उसको मैप पे लोकेट करना और आपस में सब सब्जेक्ट को जितना जोड़ पाओ, वो आपने साल भर में कितनी अच्छी तैयारी की उस पर भी डिपेंड करेगा बच्चा, ये भी बात ध्यान रखना। नेक्स्ट चलते हैं मैपिंग बेस्ड। ये देखो इस बार ये क्वेश्चन आया था बच्चा, ये पुरस्कार वाला अवार्ड, ठीक है, पुरस्कार वाले क्वेश्चन UPSC दस साल पहले पूछता था, इस बार उसने पूछा है। तो थोड़ा स्टेट सर्विसेज में जो जो बच्चे यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे होंगे ना, यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे होंगे, वो उनकी जो मंथली मैगजीन आती है, बहुत सारी मैगजीन आती है, उसमें लास्ट में आपने देखना होगा, उसमें अवार्ड, पुरस्कार, सम्मान, खेल, उधर देख लेना एक बार, उन मैगजीन्स में मिलेगा। UPSC वाली मैगजीन में पता नहीं मिलेगा या नहीं मिलेगा, इधर यूपी वाली मैगजीन में जरूर मिलता है वो। जब यूपीएस यूपीपीसीएस का मेंस लिखे उस टाइम पे पढ़ा है मैंने ये, तो अभी भी मिलता है उन मैगजीन्स के अंदर, वो देख लेना आप एक बार, थोड़ा सा वो पूछ सकता है। फिर देखो शतरंज वाला क्वेश्चन आ गया, ये देखो, उस भीड़ में आप गुम ना हो जाओ। तो आपने क्या कर रहा है, वो उसका हाफ ईयरली आएगा ना, जो हाफ ईयरली कंपाइलेशन आएगा, जो हाफ ईयरली कंपाइलेशन आएगा या ईयरली कंपाइलेशन आता है इनका, उसमें से उठा के देख लेना बच्चा, आठ दस पेज रहेंगे, पढ़ लेना। क्या पता आईपीएल पे ही क्वेश्चन पूछ ले, कुछ नहीं पता भाई, कुछ नहीं पता, आईपीएल पे क्वेश्चन आ जाए, क्रिकेट पे क्वेश्चन आ जाए, फुटबॉल पे क्वेश्चन आ जाए, क्या पता, एक आधा क्वेश्चन हाथ लग गया तो बढ़िया ही है। एक दो दिन की मेहनत होती है उसमें, ज्यादा कुछ नहीं करना होता आपको, ज्यादा कुछ नहीं करना उसमें। नेक्स्ट चलते हैं, देखो फिर समाचारों में संघर्ष क्षेत्र, इंटरनेशनल लेवल पे कहां ड्राउट आ रहा है, कहां फेमाइन आ रहा है, कहां फ्लड आ रहा है, कहां गृह कलेश चल रहा है, ठीक है, उसके बाद कहां डिस्टर्ब क्षेत्र है, वो चर्चा में रहेगा। अभी इजराइल ईरान वाला जो चल रहा है, आजू बाजू के क्षेत्र में देख लेना, थोड़ा समीकरण बिगड़ेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो आप जो भी मंथली मैगजीन पढ़ रहे हो ना, उसमें आईआर वाला जो क्षेत्र है बच्चा, आईआर वाला, मेरे कहने से अगर UPSC वापस से आईआर बेस्ड मैपिंग पे चला गया, मेरे कहने से पिछले बारह से अठारह महीने का सिर्फ इतना हमें आईआर पढ़ना है और उस आईआर में से मैपिंग बेस्ड, मैपिंग बेस्ड वो निकाल लेना, ये निकाल लेना आप, ये आपको हेल्प करेगा।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, निम्नलिखित हैवी इंडस्ट्रीज पे विचार करो। कहता है ग्रीन, ग्रीन हाइड्रोजन किसको हेल्प कर सकता है डीकार्बनाइज करने में? ग्रीन हाइड्रोजन किन किन इंडस्ट्रीज में इस्तेमाल हो सकता है? तो अगर आप देखो ग्रीन हाइड्रोजन पे ऑलरेडी UPSC ने क्वेश्चन पूछा, ग्रीन हाइड्रोजन होता क्या है, फिर सेकंड वाला पार्ट इसी साल पूछ लिया। UPSC चाहता तो इस क्वेश्चन को 2024 में पूछता, लेकिन UPSC ने 2023 में ग्रीन हाइड्रोजन का पूरा टेक्नोलॉजी, पूरा मैकेनिज्म और उसको हम कहां कहां इस्तेमाल हो सकता है ये भी पूछ लिया उसने। लास्ट ईयर उसने ब्लू, ब्लू कार्बन पूछा। कार्बन के भी चार रूप है ना, मैंने आपको बताया था, green carbon, blue carbon, black carbon, brown carbon. ये ग्रीन हाइड्रोजन है, इसके भी बहुत सारे फॉर्म है, ग्रीन हाइड्रोजन, फिर और भी जो मैंने आपको बताए थे वो सारे इंपॉर्टेंट है। जो भी क्लाइमेट चेंज, जो भी ग्लोबल वार्मिंग, जो भी ओजोन लेयर डिप्लीशन, और उसके साथ जो भी एसिड रेन, जो भी पॉल्यूशन, इन तरह की समस्याओं से लड़ने में जो भी टेक्नोलॉजी, जो भी कंसेप्ट है वो UPSC के लिए इंपॉर्टेंट है। हमें अब इन प्रॉब्लम से लड़ना है, तो लड़ने का पूरा टेक्नोलॉजी क्या है, लड़ने का पूरा कंसेप्ट क्या है, कहां हमें मिटिगेशन करना है, कहां हमें एडेप्टेशन करना है, इस पे आ गया है UPSC सीधा एप्लीकेशन। तो हमें कुछ नया नहीं करना, हमें बस अपना अप्रोच चेंज करना है। चीजें वही है, बस उसको हमें सोचना है कि जब हम इस सेम चीज को पढ़ रहे हैं तो ये सोचे कि अगर इससे प्रॉब्लम टैकल हो रही है या नहीं, कितनी प्रॉब्लम टैकल हो रही है। ईवी वाला जो टेक्नोलॉजी अगर आ गया हमारा, ई व्हीकल्स, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स आ गया, उसके पीछे का पूरा टेक्नोलॉजी क्या है, उसके पूरे कंपोनेंट क्या है, वो प्रॉब्लम को कितने हद तक टैकल करेगी, सरकार उस पर क्या कर रहे है। हो सकता है सरकार इस बार इन सब प्रॉब्लम्स को टैकल करने के पीछे जो स्कीम्स है, सपोज करो इन सब प्रॉब्लम को टैकल करने के पीछे कुछ स्कीम्स चला रही हो, हो सकता है UPSC 2024 में उन स्कीम्स पे आ जाए। तो वो स्कीम्स भी क्या है, एप्लीकेशन ही तो है, उस प्रॉब्लम को टैकल करने का एक अप्लाइड फॉर्म है, जरूरी है याद रखना। तो इस टाइप के क्वेश्चन है बच्चा हमारे। सी सेट में मैंने आपको लगातार बोला है, जिन बच्चों को मैथ्स में कंफर्टेबिलिटी नहीं है, रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन ही आपका आधार है। देखो प्रैक्टिकल सोचो बच्चा, है ना, आप किसी की, कई बार क्या होता है ना बच्चा, टीचिंग में ईमानदारी कम होती जा रही है, टीचिंग में ईमानदारी कम होती जा रही है। हर कोई सोच रहा है बस मेरे पास आ जाए बच्चा किसी भी तरीके से। मैं कह रहा हूं आप ईमानदारी से काम करो, अपने आप बच्चा आएगा। थोड़ा प्रैक्टिकल हो जाओ। मैथ्स नहीं आता तो 60 दिनों में मैथ्स नहीं आएगा, ध्यान रख लेना।
अगर बिल्कुल मैथ्स नहीं आना और इन 60 दिनों में आप मैथ्स के सोचो कि मैं 30 टॉपिक तैयार कर लूं, नहीं होगा। साइंस बैकग्राउंड से हूं मैं, और ईमानदारी से किसी साइंस बैकग्राउंड के किसी भी बंदे से पूछ लेना, आपके जान पहचान में होगा, कोई एमएससी वाला, कोई एमटेक वाला, कोई भी टेक वाला, बोल देना कि मुझसे नहीं आता, मैं 60 दिन अगर ये दौड़ लगाऊं क्या मैं सक्सेसफुल हूंगा, वो ईमानदारी से बता देगा कि आपकी पोजीशन क्या होने वाली है। तो जिनको मैथ्स नहीं आता वो नहीं आएगा। दो चार टॉपिक आपको तैयार करने हैं, रेशो के, एवरेज के, परसेंटेज के तैयार करो, वो हेल्प करेंगे। बाकी रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन पे ही खेलना होगा। सी सेट प्रॉब्लम है, मैं तो पहले से ही बोल रहा हूं, उस प्रॉब्लम को संभाल के रखो। मैं तो पिछले 5 महीने से बोल रहा हूं कि रोजाना 2 से 2.5 घंटा सी सेट पढ़ना शुरू करो। अगर आज भी आप जाग जाओ, अभी भी बहुत अच्छा टाइम है। पूरा कॉम्प्रिहेंशन का तो पूरा सॉल्यूशन मैंने दे ही दिया, 15 लेक्चर पढ़े हैं समाधान सीरीज के, देखो उनको। रीजनिंग के टॉपिक अभी सी सेट की क्लास सुबह शुरू करी दी, अनंत पांचाल सर है। तो पूरी टीम, Vijeta Series की पूरी टीम आपके साथ है बच्चा, बस मेहनत कर लेना अच्छे से, घबराना मत। अभी रिजल्ट आया है तो थोड़ा पैनिक रहेगा 2-4 दिन, घबराओगे, डराया जाएगा, वो कॉमन चीज है। लेकिन जितना जल्दी वापस इस दौड़ में आके शामिल हो जाओगे उतना बेहतर होगा। अभी भी अच्छे खासे दिन हैं, बहुत सारे बच्चे जो इंटरव्यू में फेल हुए हैं, इंटरव्यू में सारे पास हो गए क्या? ढाई तीन हजार बच्चों ने इंटरव्यू दिया था, हजार ग्यारह सौ सेलेक्ट हुए, 1500 तो उधर भी फेल हुए ना, वो भी अब इन 60 दिनों में ही तैयारी करेंगे। बस उनके पास आपसे एक अलग चीज क्या है, कॉन्फिडेंस, और इस एग्जाम से जूझने का एक्सपीरियंस, और कुछ नया नहीं है। वो भी सेम पढ़ रहे हैं, सेम बुक लिस्ट है, सब कुछ सेम है, बस उनको एक्सपीरियंस हो गया, थोड़ा आपसे ज्यादा मैच्योर है वो सिचुएशंस को हैंडल करने में। ठीक है, और आपको इस बार किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो तभी ये बच्चा Happy Valley Academy है ना, Happy Valley Academy अस्तित्व में इसलिए ही आई, Happy Valley Academy इसलिए अस्तित्व में आई है बच्चा। हम भी परेशान हो गए, हमें सिर्फ पढ़ाने का मन करता है, तो ये आपका ही है, खुद की बना डाली, खेल ही खत्म कर दिया। जो संस्थान हमने खुद का ही बना लिया उसको छोड़ के कौन जाएगा भैया? आप अपना मकान बना लिया, क्या अपना मकान छोड़ के कहीं किराए के मकान में जाके रहोगे क्या? कैसी बात कर रहे हो? Happy Valley Academy हमारी खुद की है, बन गई, क्योंकि अब हमें काम करना है, टू द पॉइंट दौड़ना है।
ठीक है गाइज, तो आप इसकी ऐप डाउनलोड कर लेना, कमेंट सेक्शन में पिन की हुई है। तीन बजे चंचल शर्मा सर की क्लास होगी, तीन बजे है ना, चंचल सर की क्लास होगी, आप उसको जरूर देखना। चंचल शर्मा सर है, उनकी क्लास होगी, वो क्लास देखना। उसके बाद साढ़े चार बजे मेरी क्लास होगी Happy Valley Academy Rise पे, हमारी क्यू आर सीरीज जो environment एंड इकोलॉजी की सीरीज है, देखना वो, है ना, ताबड़तोड़ जबरदस्त। वो पच्चीस से तीस लेक्चर तैयार किए मैंने, बवाल है वो लेक्चर क्यू आर सीरीज के, तूफान मचा देंगे। वो कंटेंट देखने को नहीं मिलेगा आपको। आना आज साढ़े चार बजे उस सेशन में भी। ऐप को डाउनलोड कर लेना। और उसके बाद दो चैनल है हमारे, Happy Valley Academy Rise Telegram channel और Happy Valley Academy Warriors. तो ये कॉन्टैक्ट नंबर है, एडमिशन डिटेल आपको चाहिए तो बस लगे रहना। कल से इधर हमारे रेगुलर geography के सेशन शुरू हो जाएंगे, geography environment दोनों के साथ साथ चलेंगे। और वीडियो लाइक को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बच्चा। आज के लिए बस इतना ही, बाकी मिलते हैं कल के सेशन में। और तीन बजे चंचल सर आपके सामने होंगे। हिस्ट्री और पॉलिटी के लिए मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं सर के बारे में, पूरा यूट्यूब का एल्गोरिदम जानता है कि चंचल कुमार शर्मा सर कौन है। तो अच्छे से पढ़ो, सर के साथ रहो और फिर मिलते हैं कल के सेशन में। Bye, take care.